दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि chat GPT क्या है और being a digital marketer आप कैसे chat GPT का use कर सकते हैं दोस्तो chat GPT एक तरीका का chatbot है जिसमें GPT का full form है जनरेटिव pre-trained transformer इसमें पहले से ही कुछ information डली हुई है जिससे आपको जो result मिलते हैं वो बहुत ज्यादा सटीक और accurate मिलते हैं यह अभी तक की latest AI technology पर बेस्ट जिसकारण से यह आपको best information best structure में लाके दे पाता है दोस्तो open AI करके एक startup है जिसका यह tool है जिसने AI पर based इस tool को बनाया है इस chatbot को बनाया है चैट GPT को बनाया है और फिलाल यह बहुत अच्छा perform कर रहा है as a marketer आज हम जानेंगे कैसे हम chat GPT का use कर सकते हैं दोस्तो chat GPT का use करनेंगे लिए सबसे पहले आप open AI.com पर आ जाए उसमें यहां उपर आपको try की button दिखे कि इस पर click करेंगे अब यहां पर आप जो भी command देंगे वो आपको यह perform करके देगा जो भी text आप लिखवाना चाहते हैं जो भी structure जो भी write-up आप लिखवाना चाहते हैं वो यहां हो सकता है जैसे कि मैंने यहां पर लिखा write leave application to principal for four days तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यह automatic type करते जा रहा है बहुत ही relevant application आपको यह लिख के देगा तो यह देख सकते हैं दोस्तो आपके सामने एक बहुत सुन्दर application बनागे तू principal XYZ school city का नाम लिखना subject leave application for four days Dear Sir Madam I am writing to request leave for absence for four days for four days starting from so and so date I am experiencing a family emergency and need to take off some तो आप देख सकते हैं दोस्तो कितना सटीक application इसने आपके लिखके दिया है अब as a marketer आप इसका कैसे यूज कर सकते हैं दोस्तो जितनी भी लिखने वाली चीजे होती है as a marketer उन सभी जगे पे आप इसका लगभग यूज कर सकते हैं for example जैसे कि हमको Google Ads में 30 characters में ad की headline लिखनी रहती है तो अभी हम मान के चलते हैं कि हमारा एक product है hair dryer तो दोस्तो यहां मैंने इसको कमांड दिये write Google Ads headline to sell hair dryer in 30 characters तो दोस्तो आप देख सकते हैं यहां पर इसने कितना अच्छा result दिया get saloon quality hair at home with our hair dryer इस तरीकी से दोस्तो आप 30 character में आप बहुत सारी headlines try कर सकते हैं अपने product के साब से में आपको एक और example बताता हूँ दोस्तो यहां मैंने लिखा है write headline copy to sell hair dryer at 20% discount on black friday sale in 30 characters अब हम देखते हैं कि आपको क्या result मिलता है तो दोस्तो यहां आपको result मिला है black friday hair dryer sale 20% off तो इस तरीके से अगर हम दोस्तो यह line अगर आपको पसंद नहीं आ रही तो नीचे इसमें एक option आता है regenerate response इसको मैं दबाऊंगो तो फिर से आपको एक दूसरा version मिलेगा इसी command के साथ तो दोस्तो आपको एक और version मिला huge black friday sale get 20% off our hair dryer तो दोस्तो इस तरीके साब इसको और creatively use कर सकते हैं अपनी चीजों के लिए आप जैसे कि एक और problem होती कि गूगल एक में आपको 90 characters में description लिखना रहता है 90 characters के description में आपको बताता हूं कि कैसे आप chat gpt का use करके लिख सकते हैं तो दोस्तो यहां मैंने इसको command दी कि write 90 characters google ads sales copy for hair dryer features stylish fast dry and safe तो देखते हैं दोस्तो हमको क्या result मिलता है तो दोस्तो आपको result मिला है upgrade your hair care routine with our stylish fast drying hair dryer safe for all hair types get saloon worthy results in no time तो देखा दोस्तो आपने आपको किता बहत्री 90 characters का description मिला है जो कि आप directly अपने google ads में use कर सकते हैं as a description और भी अगर कोई particular keywords आप चाहते हैं इसके लावा अगर आप कोई particular content लिखना चाहते हैं या blog लिखना चाहते हैं किसी particular keywords को use करके या किसी particular theme पे तो भी आप इस chat GPT का use कर सकते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छा और accurate result आता है फिर भी अगर आप चाहें तो इसको regenerate कर सकते हैं या तो उसी में थोड़ा modification कर सकते हैं अभी मैंने recently इसका use किया था अपने YouTube वीडियो के description को लिखने के लिए और मैं कहूंगा दोस्तो आप भी try कर के देखिए क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छा result मेरा इससे मेरा बहुत काम आसान हो गया दोस्तो हम एक और example देखते हैं अगर आपकी e-commerce की website है या एक Shopify store है और अगर आप किसी अपने product का description लिखना चाह रहे हैं तो वो हम कैसे लिख सकते हैं दोस्तो यहां मैंने इसको command दी write product description product xyz hair dryer in 200 characters तो चली देखते हैं क्या result हमको मिलता है तो दोस्तो जो result मिला वो मैं आपको यहां पर पढ़के सुनाता हूँ the xyz hair dryer is a must have tool for your hair care routine with its sleek and stylish design this dryer not only looks great but it also dries your hair quickly and safely दोस्तो देखो मैंने यहां पैसा कोई keyword नहीं दिया था मैंने केवल xyz hair dryer लिया था तो इनने xyz hair dryer के लिए बहुत अच्छे-चे keywords यूज किये it advanced technology and multiple heat settings make it suitable for all hair types ensuring a personalized and damaged styling experience plus its lightweight and compact size make it easy to take with you on go दोस्तो आप देख रहे हैं कितना सोच समझ के मतलब मेरे तो thoughts भी इतनी जगे नहीं जा पार है जितना अच्छा इसने description लिखा है upgrade your hair care game with xyz hair dryer और अगर दोस्तो इसमें अगर आप command में all भी ज्यादा चीज़े यूज करेंगे जैसे कि persuasive writing या copy writing तो ये आपको और अच्छा write up लिख के देगा चलिए दोस्तो फिर मिलते हैं